नमस्कार मेरा नाम है खुश्बू और आप देख रहे हैं SM News चैनल आप सभी का SM News में स्वागत हैं आज हमारे साथ हैं फोजी जिन्ता पार्टी के रास्ट अद्यक्ष राम महर मलिक जी मलिक जी हमारे चैनल में स्वागत है धन्यवाद खुशू मलिक जी आप हमेशे सविधा साथ की बात करते रहते हैं हमारे देश की शाषन पर नाले सविधानिक तौर पर कारे कर रही है या नहीं या बद खुशू बहुत सभी चुलन आपने मुद्दा उठाया है यह मुझे दुख हो रहा है और मुझे बताने में कोई इसमें जराशी भी जहजक नहीं होगी कि स ज़्यादा काबल इंसान मुझे नजर नहीं आया है, उनसे ज़्यादा पढ़ालखा, उनसे ज़्यदा समस्टार, मुझे कोई दूसरा इंसान नहीं आया हैं उनके हाथसों से लिखा हुआ समिधान, कздरब घर्व हो तके उपर लेकिन दुख ही हो रहा है कि कहीं के कहीं नह को बस नजर अदाज कर दिया जाता है और जो शासन परनाली के आपने बात की है खुश्वू देखिए हमारा शासन नॉर्मली तक्रीबन तक्रीबन शासन परनाली जो उपर से चल रही है उसके अंदर तीन-चार एजिंसीज हैं सबसे बड़े रास्तपदी महोदे हैं हमारी देश के प्रसम नागरिक हैं और उसके बाद केंदर सरकार हैं तो केंदर सरकार केंदर परदानमंतरी महोदे और उनकी केबनेट है और एक बहुती महतुपूर्ण जो है वो दूसरी संस्था है वो है नैल है और नैल हम कहें सर्वोच नैल है क्यों बाकी नैल है तो सब जिम्मेवारी है देश को बचाने की जिम्मेवारी है देश के सिस्टम को बचाने की इनी तीनों के उपर जिम्मेवारी है चौती एक और वेवस्ता मैं आपको बता दू जो के परदेशों में है राज्यों में है वो है राज्यपाल महुदै तो ये चार समयदानिक पद है और चारों को बहुत ही निस्ठा से अपनी अपनी देगा काम करेंगे तभी ये देश बच सकता है तभी ये समीधान हमारा सुरक्षित रह सकता है लेकिन इसमें खुश्पू मुझे कुछ कमिया नजर आ रही है जो मैं आपको बताना चाहूंगा सबसे पहले जैसे कि राजपाल अभी आपने एक हाल में एक घटना करम हो गए हैं हमारे यहां राजपाल महुदय के पद की गरीमा को कई भार ठेश पहुचाई गई है कई राजपालों ने पता नहीं वो अपनी उस गरीमा को बचा नहीं पाए हैं ऐसे कई का कई केस हुए हैं पर हम पुराने में दोराने जुरूरत नहीं जिन्ता को मालूम है सब को कही हुए अभी हाल में कुछ तो जैसे करनाट का और गोव अगरा में कही हुए थे लेकिन अभी आपने अभी देखा होगा पिसले एक मीने से महरास्टा में एक बहुत बड़ा सरकार बनाने का ड्रामा चल रहा था उसमें भी पर आँच तो आई है राजपाल महुदय को बाइस नूमबर की रात को किस तरीके से जो मुख्यमंतरी पिछले आउट गोइंग मुख्यमंतरी थे उन्होंने जा का सरकार बनाने का दावा किया है उनके साथ एक समर्थक गए हैं जो चमवन आजमी का दावा कर रहे तो यहा कि उसी शाम को बागिके के तीनों पार्टी पूरा मैजॉरटी दिखा चुके थे अपना वो अन। कर चुके थे देश के सामने बता चुके थे कि कल हम अपचारिक तौर गोषणा करेंगे सरकार बनाने की और वो उडब ठाकरे को बनाने ने ता चुन चुके थे अपचारिक गोषणा आगले दिन नहीं फैसला करना चाहिए था, उनको कहना चाहिए था, कि अगर तुम्हारे पास आकड़े हैं, तो कल मेरे पास आकड़े पेस करिए, दिखाइए यहां, वो अपने तरीके से परेड करवाते हैं, यह जो भी करवाते हैं, यह उनको करना चाहिए था, जो कि नहीं किया गया, इसके स समानित है ये बहुत ही समानित है मैं उस पद के गरीमा के खलाब भी एक सब्ध नहीं कहोंगा गलत लेकिन मेरे साब से रास्तपती महोदे को भी ये सवाल करना चाहिए था अब ही क्यों रात को आया है ये जो राश्तपती शाषन इस दिन हो चुके थे तो एक दिन में और क्या फरक पड़ाता है एक रात-रात उपर से जाने के बाद अगले दिन में हो जाता फिर तुरंत जो है उनको सपत दिलाई गई वहां भी राज़ेपाल महोदे का तो ये दोनों के उपर मैं समझता हूं कहीं न कहीं कुछ तो आच आ अब मैं तीसरी एक चीज और करने चाहूंगा खुश्बो परदानमंतरी का जो गरीमा है वो भी वरत्मान परदानमंतरी अपनी गरीमा को कहीं भी बचा नहीं पा रहे हैं हर जेगा अपनी पद की गरीमा की धजियां उड़ाते हैं ये मैंने बहुत सारे इनके फैंसले दे तो इनकी इन्होंने भी पद की गरीमा जो बहतर साल में किसी ने भी इतनी ठेस नहीं पहुचाई दी जिसने वरत्मान परदानमंतरी महोदे ने अपनी इस गरीमा पद की गरीमा को जो ठेस पहुचाईए ये भी बहुत दुख़द है ये नहीं होना चीए अब मैं चौता एक और बहुती महतुपून हमारी मतलब एक सासन परनाली का सबसे महतूपून हिस्सा है नैले मैं यहां पर सर्वोच नैले के फैसले से मैं बहुत खुश हूँ और मैं समझता हूँ कि यह नैले अगर ना हो तो देश को यह लोग कभी कभी का बेच के चले गए उते तो नैले हैं तो इसलिए देश कहीं न कहीं सुरक्षित है लेकिन मैं एक अपील जरूर करना चाहूँगा मानने यह सर्वोच नैले से या आमिन नैधीस महुदे से मुखे नैधीस महुदे जो हमारे हैं सर्वोच नैले के उनसे एक अपील करना चाहूँगा कोई उनके फैसले के खिलाब मेरे पास कोई शब वैसा नहीं है बिल्कुल भी नहीं कहूँगा मैंनों बहुत अच्छा फैसले दिया हमारा स्टा के लिए लेकिन मैं सिर्फ एक निवेदन ये करना चाहूँगा कि उनकी नजर में ये सब कुछ हुआ है जो रात पर ड्रामा चला है अगले दिन राश्पजी सासन इड़ गया तो शायद अगर उनके दाइरे में ये आता है जो मैं समझ रहा हूँ कि उनको खुद ही संग्यान लेकर के और तुरंट अगले दिन जब संड़े को नैले में जब सुनवाई चली है वो तुरंट उस फैसले को ही रद कर देना चाहिए था जिस फैसले के तहट ये आदेश जारी किया गया है सरकार बुनाने का क्योंकि ये तो मानने नैले को भी समझ में जरूर आगया होगा रात कोई कि ये गलत फैसला हुआ है क्योंकि शाम को तीनों पार्टियों ने इकठा प्रेस कॉन्फरेंस करके बता दिया था कि हम कल सरकार का अपचारी गोसना करेंगे तो मैं अगर हो सकता है उनके दाइरे म मताबिक ये सरकार का गटन हुआ है तो मैं समझता हूँ मैं नैले के उपर कोशवाल नहीं नैले की वज़े से देश बच रहा है पर ये अगर ऐसा करें तो मैं समझता हूँ हमारी समीधान की रक्षा और अच्छी तरह से हो सकती है और कहीं ने कहीं मैं समझता हूँ ये दे प्राशन पर्णाली तो उनंहीं के नीचे चलती है ना लेकर के अंदर सरकार ना कूई बहुत सारे मंतरी हैं जो error जब्मेवार बैंने दे रहते हैं गैएर जम्मेवार काम भी करते हैं फोदरान मंतरी मोटे दुनिया पर की जूट बोलते हैं जब वो खुद उनके मुख्या जूट बोलते हैं तो उनके नीचे वाले क्यों नहीं बोलेंगे वो तो उसका गलत इस्तेमाल करेंगे इस खबरे पहुंच सकें आप पे सबसे पहले